So hey guys, what's up, this is Shivam Mishra, you are welcome back to the Learnbook. अभी हाल ही में 2020 India lightning report जारी की गई है, तो इस वीडियो में हम इसी lightning report के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियोज़ हम आपके लिए लेके रोज़ आते रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। 2019 की तुलना में पिछले साल भारत में आसमानी बिजली गिरने में 22.6% की वृद्धि हुई है। इस रिपोर्ट के अनुसार 2020 India lightning report के अनुसार 2019 की तुलना में जो भारत में आसमानी बिजली गिरती है उसमें 22.6% की वृद्धि हुई है। इसका खुलासा Arth Networks के 2020 India lightning report में किया गया है। तो जो India lightning report है इसको कौन जारी करता है गाइस? तो ये Arth Networks करता है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और Karnataka में सबसे अधिक आसमानी बिजली की घटनाएं होती हैं। कौन-कौन से राज्य? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और Karnataka. इन राज्यों में सबसे अधिक आसमानी बिजली की घटनाएं होती हैं। पिछले साल भारत में 39.5 मिलियन से अधिक पल्सेस का पता लगाया गया था। इनमें से इनमें से लगभग 1 करोड़ खतरनाक क्लाउड टू ग्राउंड स्ट्राइक्स थी। भारत में 7447 खतरनाक आंधी अलर्ट जारी किए गए थे और उनमें से अधिकांश तमिलनाडु राज्य में थे। वर्ष 2020 में भारत में मानसून के मौसम के कारण मई, जून और सितंबर के महीनों में बिजली की सबसे अधिक सांद्रता देखी गई। इस रिपोर्ट के अनुसार बिजली गिरने और भीषण मौसम के खतरे भारत की आबादी के लिए एक बड़ा खतरा है। भूमध्य रेखा और हिंद महासागर से देश की निकटता के कारण भारत अत्यधिक मात्रा में नमी और गर्मी का अनुभव करता है, जो पूरे दक्षिण एशियाई क्षेत्र में अचानक और तेज आंधी में योगदान देता है। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा किए गए एक अध्ययन में कहा गया है कि वर्ष 2001 से हर साल भारत में 2360 लोग बिजली गिरने से मरते हैं। तो गाइज़, आइए एक बार इस रिपोर्ट को हम रिवाइज़ कर लेते हैं कि इनमें कौन-कौन से पॉइंट निकल के आती हैं जो हमारे आगामी परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकती हैं। सबसे पहले पॉइंट की 2019 की तुलना में भारत में आसमानी बिजली गिरने में 22.6% की वृद्धि हुई है। जो 2020 India lightning report है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये Arth Networks के द्वारा जारी किया जाता है। भारत में कौन से ऐसे राज्य हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा आसमानी बिजली गिरने की घटनाएं घटित होती हैं? तो ये है तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और Karnataka.
इसके बाद में इसके अलावा गाइज हमने देखा कि चौहत्तर सौ सैंतालीस खतरनाक आंधी अलर्ट जारी किए गए थे 2020 में। और 2020 में जो सबसे ज़्यादा जिन महीनों में आसमानी बिजली की घटनाएं सबसे ज़्यादा देखी गई वो महीने थे मई, जून और सितंबर। और इसके साथ ही हमने जाना कि राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा एक अध्ययन किया गया था, उनके उसके अनुसार भारत में वर्ष 2001 से हर साल 2360 लोग बिजली से मरते हैं। तो गाइज इस वीडियो में बस, मुझे उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, या अगर आपने इस चैनल को अभी सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो भी आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियोज़ के साथ में हम आपसे रोज़ मिलते हैं। थैंक यू गाइज, दूसरे वीडियो में हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।